प्यारे बच्चों, जिस मनोस्थिती में, जब आज आप बैठे हुए हैं, वैक अभी 2017 में मेरी भी होती थी, बेटे ने प्लस टू कर ली, देवी जी ने कहा कि भई कहीं बहुत अच्छी जगें कहीं आप ढूलिए और इंक आडमिशन करवाई ये बच्चे का, मैं भी सबसे कि अब दिल्ली दूर रही है, बारा बजे में कि और दिल्ली को भी देख लेते हैं, हमने उनको भी विजिट किया, और करीबन छे साथ बजे तक हम वो देख के हरमें लगा कि नहीं, वो कमफर्टेबल जोन और जो विवस्था हैं चाहिए वो भी यहां फुल्फिल नहीं हो पारी है, गाड़ी उठाते हैं, कोटा चलते हैं, तो कोटा के बारे में मेरे खियाल से बताने कि कोई आवशक्ता नहीं है, बहुत बड़ा एजुकेशन हब रहा है, कोटा के लिए निकल लिए अब कोटा गए, तिरार सो मैन इंस्टिशन और देया है, और वो ठंग से उनक हमने वहां हर संस्था को विजिट किया, और लास्टली जब हम शाम को पहुंचे, तो इतने मन में कोश्चन थे, कि ये बहुत बड़िया चीज है, देकि इसके साथ इसमें इस-इसका समावेस नहीं है, अपना बच्चा यहां कहीं बिगड़ना जाए, कोई केर नहीं है, को हमने जो लिये हुए हैं, सुने हुए हैं, बड़ा मन में अंतर ध्वंद, कि या रहो तक जा लिये, दिल्ली जा लिये, एक दिन कोटा लगा लिया, और कोई सैटिस्ट्रेक्शन नहीं आ रहा, मारे रास्थान में आयो है, एक पर सिक्कर ओर देख लेते हैं, यो CLC की मेरा क सिक्र चलते हैं, हम जर्नली उस टाइम थोड़े से लेट थे, 2017 में, क्लासीज स्टार्ट हो चुकी थी, हॉस्टल पैक हो चुके थे, मैं सरबंजी से मिला, सारी व्यवस्ताएं देखी, नोने मुझे बैठ के सारा समझाया, और करीबन एक घंटे के बाद, जब सारी व्यव आती है, कि बच्चा रहे कहां, तो मैं, मैंने चोधरी साब से रिक्वेस की, मैं सर सब आपका तो पैक हो गया, आपके पास तो दिरार नंबर आफ स्टूडेंट्स, अब बच्चे को छोड़ें कहां, और सभी का, बेसिकली क्या है कि अपना-पना स्टार्टिंग से कि बात तो नहीं है, मैं इस विवस्था में नहीं रह सकता, वो वापिस ना आ जाए, वो भी चिंता, मैं सर अब एक छोटी सी ये दिक्कत है कि आपके पास इतनी गैदरिंग है, आल आवर इंडिया कि सब कुछ पैक है, बच्चार रखेंगे कहां, छोड़ना आपके पास अब देखिए इन्होंने तुरंत कटेवाजी, इनके बड़े ही अच्छे ओफिस में चार्ज है, साथ में ये और कहना चाहूंगा, मैं बात मेरी बात में पूरी करूंगा, कि जो इनकी बेसिकली जो टीम है ना, आप उनसे कभी मिलिये, आपको हर एक में सर्वन दिखाई टेगा, ये नहीं कि किसी ने किसी कोई गोलिया देनी है, बेसिकली क्या होता, स्टाफ में बई है ना, ओर्गिनाजेशन इनकी जिम्मेभारी है, साथ में सर है, इनकी जिम्मेभारी नहीं, आप किसी से भी मिलिये गा, वो उतना ही उत्तरदाइत्व लेंगे आपके The main thing is that, पिर बोले, कटेवाजी वो सामने डाकाजी का मकान है, बहुत बढ़िया बनाऊ है, एक बार उनको बुलाओ, और ये मात्र देड़ दो घंटे में, जो एहसास, जो अपनापन, जो विश्वास, मैं पूरे 900 किलोमेटर चक्कर लगाके नहीं में ले पाया, वो मात्र इनोंने मुझे डेड़ घंटे में दिया, और उसके बाद, मैं ये नहीं कहता, मेरा बच्चा मात्र प्लस्टू में 92-93 परसेंट का बच्चा रहा है, कोई एवरेज बेटा है मेरा, और फरस्ट टाइम, क्योंकि मैंने प्लस्टू में उनको उहां छोड़ा नहीं था, प्लस्टू के बाद गया तो एक बार उसने नीट के एक्जाम में अपीर हो चुका था, नॉर्मल से माक्स थे उसके, और जब चोदरी साब के हाथों चड़ाओ, और इनकी व्यवस्थाओं के साथ, और फिर उसने बहुत अच्छी प्रोग्रेस करी, अच्छे माक्स लिए, आज बेटा मेरा थर्ड येर में है, और वो अभी भी खुश है कि उस टाइम, हमें इस संस्था का साथ रहा, वो अपना पन मिला,